आज मैं बना रही हूँ बेशन की बर्फी इतना आसान है बनाना इसे हर कोई अपने घर में बना के तयार कर सकता है और बहुत ही जल्दी 10-12 मिनट में बना के तयार कर सकते हैं यह देखे एक बाई इसे घर पर बनाओगे तो कभी भी बहार से लाना पसंद नहीं करोगे इसे फींच्रह कोई है डिएहां के इस फील निषन बना रही होती है और बनाना इतना आसान है अब यहारों का समय शुरु होनी वाला है तियुहारों के टैमपर बजार कीसमें काफी ज्यादा मिलाओण होती है और वह महंगी भी मिलती है तो हम घर मेंसे बहुत है आसान जो बूहना जाए जना जानों पयोर तो जर यह शांब ही साबरी को बनाऊने हो ज़ाता है ब्चास अर् कहलते हुए और पर दो हमें जोड़ते को पर आसब करेंब भूरन में नहीं जोड़ा तो रर्ण गया है थो कि कान आता पड़र सिस्aking फ्रहने दो हमें लगा वह सही उना फर्केंट ने में अनद़ Besides पांच मिनिट हो गए हैं तो अब इसमें हम फिर से एक चमर्जगी और डालेंगे फिर से हम अच्छे से चलाएंगे बिल्कुल छोड़ेंगे नहीं नहीं तो बेसन नीचे से जल जाएगा तो हम इसे लगतार चलाते रहेंगे इसमें हलके से दाने होने लग गए हैं और जब बेसन अच्छे से भून जाएगा तो उसके बाद इसमें घी चोड़ने लग जाए अब इसमें जो जांदाने हो गए है यह दीरे दीरे घी छोड़ने लग जाएगा तो यह देखिए काफी अच्छे से इसने घी छोड़ दिया है यह इतना गीला हो गया है मैंने कुछ पर नहीं डाला अभी तर केवल घी और बेशन ही है यह देखिए जैसे बेशन भून जाए हमें इसे छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी नीचे पर यह बहुत गरम होता है और आप गेंस बंद भी कर दोगे तो भी यह नीचे से जल सकता है तो हमें इस तरह से फटा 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 से चलाते रहना है और यह देखिए काफी गीला हो गया है यह और हमने इसमें अभी काफी गीला हो गया है तो इसमें मेने इस्टम्पर थोड़ा सा गीस ओर डाल दिया है आधि घीर ओ जॉदिश के आधिक काफी गीला हो गया है अब गाई शीक्वी जो यह दो आएगी नहीं तो उसके दाने रह जाएंगे और यह देखिए चीनी डालने के बाद मैंने इसको अच्छे से नेक से कर लिया है चीनी डालने के बाद इसे हम 2-3 मेर फिर से भूनेंगे और चीनी इसमें जब घुल जाएगी तो यह और गीला हो जाएगा इसमें हमें जादा चीजों की जरुवत नहीं पड़ती है बस तीन चीजों की जरुवत पड़ती है और तीन चीजों से ही मिलके यह बहुत ही बढ़िया बर्पी बनके तयार हो जाती है यह देखिए दीरे दीरे चीनी इसमें मेल्ट होने लगी है तो यह गीला होना सुरू कर तो हम इसे ज्यादा नहीं पकाएंगा इसका कलर देखे कितना बड़िया कलर आगया है इसमें बहुत ही अच्छे से हमारा बेशन भून के तयार हो गया है इस टाम पर हम गैस को कर देंगे बन और इस तरह का हो जाए तो हम गैस को तभी बंद करेंगे इस चे पहले गैस बंद कर लिया था और हम इसमे है इसमे यह वर जाने के लिए डालेंगी बेडर आभ यह शन्हाना है अब हम इसमें बर्पी जांटोसरी कर दादा मह एंड़िया हो ज्यारे पांगा वन्यां उंद्स नहीं उटकर लिया हो जाए आँग अथो बा दोगा-तिया नॉर्षम सिन्ह तोड़ा सा ड्राइफूब डाल दिये मैंने और अब हम इसे सेट रोने के लिए छोड़ देंगे एक चे डेड़े घंटे के लिए अच्छे से ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इसकी कटिंग करेंगे मुझे जिए अच्छे से ठंडा हो गया है तो अब पूसर को काट लेते हैं अपने मन पसंद पीस हमारी बंके तयार हुई है और बनना असान है कि कोई पीचे बना के तयार कर सकता है ज्यादा कीजों पीश में जरूरत भी नहीं पड़ती है और हम इसे इस तरह से बैकपी वाली शेप में काट रहे हैं और मैं यह काट के त्यार कर लिया है तो अब हम इसकी पेशिस निकाल के अलग करेंगे इतनी बढ़िया तरह से कट गई है बिल्कुल भी टूटी नहीं है और अब हम इसको एक इस प्रेचला से निकाल के इस तरह से प्रेट में लगाएंगे अब हम इसे बिल्कुल आसानी से निकल जा रहे हैं बहुत ही बढ़ा तरीके से और यह हमने सारी परफी निकाल के प्रेट में सर्व कर लिए तो अब इसे हपते भर 10 दिन तक कर स्टोर करके रख सकते हैं